नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अपने घरों में सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, आप पढ़ चुके हैं कि किसी देश में सरकारें कितने स्तर पर काम करती हैं। हमने पढ़ा था कि सरकारें तीन स्तर पर कार्य करती हैं, केंद्रीय सरकार, राज्य सरकार तथा स्थानीय सरकारें। प्रिय बच्चों, जो राज्य सरकार होती है वो विभिन्न राज्यों में शासन करती हैं। आज का जो हमारा विषय है वो इसी से जुड़ा हुआ है। आज हम कक्षा सात के नागरिक शास्त्र के तीसरे अध्याय राज्य शासन कैसे काम करता है को पढ़ेंगे और जानेंगे कि राज्यों में जो सरकारें होती हैं वो किस तरीके से काम करती हैं, कैसे फैसले लेती हैं और कैसे चुनी जाती हैं। तो आइए पढ़ते हैं अध्याय राज्य शासन कैसे काम करता है। प्रिय बच्चों, अध्याय को पढ़ने से पहले आइए एक कहानी पढ़ते हैं। दो सहेलियाँ अखबार पढ़ रही हैं और आपस में बातचीत कर रही हैं। वह कह रही हैं कि नगर में पानी की कमी है और बहुत सारे लोग पानी की कमी की वजह से गंदा पानी पीने पर मजबूर हैं, क्योंकि नदियाँ सूख गई हैं और कई जगह पर लोग दूर-दूर से पीने का पानी लाने को मजबूर हैं। जिला स्तर से तीन दिन बाद पानी की सप्लाई आ रही है। पानी की कमी से लोग गंदा पानी पीने को मजबूर हैं और आप जानते हैं कि अगर हम गंदा पानी पिएंगे तो क्या होंगे? बीमार होंगे। और उस गांव में बहुत सारे बच्चे बीमार हो रहे हैं और डायरिया और हैजा जैसी बीमारियां फैल रही हैं। फिर वही दोनों सहेलियां टीवी देखकर आपस में बात कर रही हैं। डायरिया से दस लोगों की जान गई। प्रिय बच्चों, ये खबर टेलीविजन के माध्यम से दिखाई जा रही है। एक सहेली दूसरी से पूछती है, यह डायरिया क्या होता है? इस बीमारी से भी क्या लोग मर जाते हैं? दूसरी सहेली कहती है, इस विषय में मैं अधिक नहीं जानती। फिर दोनों साइकिलों पर घर से निकलती हैं और कहती हैं, मम्मी ने मना किया है कि बाहर से कुछ भी खाना पीना नहीं है, क्योंकि बाहर बहुत तरह की बीमारियां फैली हुई हैं। तभी अचानक उन्हें पुलिस रोक लेती है।
पुलिस क्यों रोक लेती है? पुलिस उन्हें बताती है कि आप आगे नहीं जा सकती क्योंकि आगे लोगों ने विधायक के घर को चारों ओर से घेर रखा है। प्रिय बच्चों, यहाँ यह प्रश्न उठता है कि विधायक के घर को लोगों ने क्यों घेर रखा है? इससे यह समझ में आता है कि जिले में अथवा विधानसभा क्षेत्र में अगर कोई समस्या आती है तो लोग एमएलए यानी विधायक, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली के घर का घेराव क्यों कर रहे हैं? इसका मतलब यह है कि विधायक अपनी जिम्मेवारी पूरी नहीं कर पाया। लोगों ने परेशान होकर उसके घर का घेराव कर लिया। बच्चों, इस कहानी से यह समझ आया कि पानी की समस्या तभी उत्पन्न हुई जब कोई अपनी जिम्मेवारी पूरी तरह से नहीं निभा पाया। प्रिय बच्चों, आप सभी जानते हैं कि पानी हमारे लिए एक मूलभूत आवश्यकता है। सभी लोगों को स्वच्छ पीने का पानी उपलब्ध कराना सरकार की और सरकार के नुमाइंदों की जिम्मेवारी होती है, यानी उन लोगों की जिम्मेवारी होती है जो लोग सरकार चला रहे हैं। तो आइए अब जानते हैं कि राज्य स्तर पर सरकार कौन चलाता है। कहानी में हमने विधायक के बारे में पढ़ा। प्रिय बच्चों, यहीं से शुरू करते हैं। विधायक कौन होता है? विधायक विधानसभा का सदस्य होता है। राज्य स्तर पर विधायक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। विधायक लोगों द्वारा चुना हुआ प्रतिनिधि होता है। चुने जाने के बाद वह विधानसभा का सदस्य बनता है। आइए अब विचार करते हैं कि विधानसभा क्या होती है। प्यारे बच्चों, आपने कक्षा छठी में पढ़ा था कि सरकारें तीन स्तरों पर काम करती हैं। पहली राष्ट्रीय स्तर यानी केंद्र सरकार, दूसरी राज्य स्तर यानी राज्य सरकार और तीसरी स्थानीय स्तर यानी वो सरकारें जो स्थानीय स्तर पर कार्य करती हैं, जैसे ग्राम पंचायत, जिला परिषद आदि। प्यारे बच्चों, राज्य सरकार के बारे में पढ़ते हैं। जिस तरीके से दिल्ली में, जानते हैं ना आप, दिल्ली भारत की राजधानी है और वहाँ पर लोकसभा और राज्यसभा यानी संसद के इन दोनों सदनों से राष्ट्रीय स्तर की सरकारें चलती हैं। वैसे ही किसी भी राज्य में जब चुनी हुई सरकार के सदस्य सरकार बनाते हैं तो उसे विधानसभा कहा जाता है।
विधानसभा के चुने हुए सदस्यों को विधायक कहा जाता है और जिस दल के विधायक सबसे ज़्यादा होते हैं, वह सरकार का निर्माण करते हैं और अपने में से ही किसी एक नेता को मुख्यमंत्री चुन लेते हैं। उसके बाद विभिन्न प्रकार के मंत्रियों का चयन होता है। तो आपने जाना कि किस तरह से एक विधायक एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है राज्य सरकार को चलाने में। अब आपके मन में प्रश्न उठ रहा होगा कि राज्य स्तर की जो सरकारें हैं, उसमें विधायक का महत्वपूर्ण भूमिका क्या होती है। इसमें एक उदाहरण देकर समझते हैं। आपकी पाठ्यपुस्तक में हिमाचल का उदाहरण लिया गया है। आप जानते हैं ना कि हिमाचल उत्तर भारत का एक महत्वपूर्ण राज्य है। आइए अब देखते हैं कि यह किस तरीके से सरकार चलाता है। प्रिय बच्चों, अगर देखा जाए तो हिमाचल भौगोलिक आधार पर जिलों में बटा हुआ है, लेकिन सरकार चलाने के आधार पर इसे विभिन्न विधानसभा क्षेत्रों में बांटा गया है। इन्हें छोटे-छोटे विधानसभा क्षेत्रों में जब विभाजित कर दिया जाता है तो उनमें से एक व्यक्ति को प्रतिनिधि के तौर पर चुना जाता है, जिसे विधायक कहते हैं। हिमाचल को अड़सठ विधानसभा क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। अब जब आम चुनाव होते हैं तो हर विधानसभा क्षेत्र से एक-एक विधायक चुनकर आता है। विधानसभा क्षेत्र कितने हैं? अड़सठ। और जब एक-एक का चुनाव होगा तो कितने विधायक बने? अड़सठ। यानी विधानसभा के कुल विधायकों की संख्या कितनी हुई? अड़सठ। अब हम देखेंगे कि जो ये विधायक चुनकर आए हैं वो सरकार कैसे बनाएंगे और कहाँ बैठकर चलाएंगे। प्रिय बच्चों, ये जो विधायक हैं ये जिस दल के सबसे ज़्यादा होंगे वो सरकार बनाने का दावा पेश करते हैं। उसके बाद मुख्यमंत्री चुना जाता है और अन्य मंत्रियों का चयन भी होता है। इसके बाद ये सभी विधायक विधानसभा में बैठते हैं, यानी विधानसभा की कार्यप्रणाली चलती है।
ये जो अलग-अलग विधानसभा क्षेत्रों से विधायक चुनकर आते हैं, ये अपने विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व सरकार में करते हैं। आपकी पुस्तक की पृष्ठ संख्या 33 पर 2017 के चुनाव का चार्ट दिया गया है, जो दिखाता है कि बीजेपी के पास सबसे ज़्यादा चुने हुए सदस्य हैं, यानी बीजेपी 2017 में सबसे ज़्यादा सीटों वाली पार्टी थी और उसे बहुमत प्राप्त हुआ था। प्रिय बच्चों, यहाँ आप बहुमत शब्द को समझिए। ये दो शब्द होते हैं, बहुमत और अल्पमत। जब विभिन्न विधानसभा क्षेत्रों से विधायकों का चुनाव होता है तो राजनीतिक दल जिसके सबसे ज़्यादा विधायक चुनकर आते हैं उसे बहुमत में कहते हैं और जिसके कम सदस्य चुनकर आते हैं उसे अल्पमत में कहते हैं। 2017 के आंकड़े दिखाते हैं कि हिमाचल में बीजेपी यानी भारतीय जनता पार्टी बहुमत में है, इसलिए वहां पर सत्ताधारी दल कौन सा हुआ? भारतीय जनता पार्टी। जो दल सरकार बनाता है उसे सत्ताधारी पक्ष कहते हैं, यानी सत्ता पक्ष कहते हैं। अंग्रेजी में इसे रूलिंग पार्टी कहा जाता है। और जिनके चुने हुए सदस्यों की संख्या कम होती है उन्हें अल्पमत में माना जाता है और उन्हें विपक्ष कहा जाता है। विपक्ष का मतलब ये लोग सरकार में शामिल नहीं होते, हालांकि अपने अपने विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर रहे होते हैं। तो बच्चों, आपने जाना कि सत्ताधारी दल क्या होता है और विपक्ष क्या होता है। जो सत्ताधारी दल होता है उसमें से मुख्यमंत्री चुना जाता है और इसके अलावा राज्यपाल जो है वो राज्य में वही भूमिका अदा करते हैं जो केंद्र सरकार में राष्ट्रपति की होती है। प्रिय बच्चों, आइए मंत्रिमंडल को आपकी कक्षा का एक उदाहरण लेकर समझाती हूँ। प्रिय बच्चों, आपकी कक्षा में जब शिक्षक एक मॉनिटर को चुनता है तो मॉनिटर कक्षा के अन्य बच्चों की जिम्मेवारियां लगा देता है। जैसे कौन सा बच्चा ब्लैक बोर्ड साफ करेगा, कौन बच्चा चार्ट बनाएगा, कौन बच्चा जो है वो कक्षा की सफाई का ध्यान रखेगा। ऐसे ही करते हैं ना आप जब आप अपनी कक्षा में होते हैं। और इन सभी जिम्मेवारियों को कौन आपको देता है? आपकी कक्षा का मॉनिटर। और मॉनिटर को ये जिम्मेवारियां कौन देता है?
जो हमारा शिक्षक होता है। उसी तरीके से राज्य सरकार में भी आम जनता, जो उस राज्य की जनता होती है, वह अपने विधायकों को चुनती है। विधायक जो चुने हुए होते हैं, उनमें से सरकार का निर्माण होता है और फिर जो मुख्यमंत्री बनता है, वो अपने सहायक मंत्रियों का चयन करता है और विभिन्न विभाग जो हैं, उनको उन मंत्रियों में बांट दिया जाता है। अब जो जीतने वाली पार्टी है, उसमें से तो सत्ताधारी दल बन जाता है और जो लोग अल्पमत में होते हैं, यानी जिस पार्टी की कम सीटें होती हैं, उन्हें हम विपक्ष कहते हैं। प्रिय बच्चों, यहाँ आप यह मत समझिए कि सरकार चलाने में जो जिम्मेवारी है वो सारी की सारी सत्ताधारी दल की है। बिल्कुल नहीं, विपक्ष भी सरकार की कार्यान्वयन में एक अहम भूमिका अदा करता है। अगर सरकार कुछ ऐसे निर्णय ले रही है जो जनता के पक्ष में नहीं है, तो विपक्ष की ये जिम्मेवारी बनती है कि इस तरीके के कानून और इस तरीके के निर्णय लेने से सरकार को रोके। राज्य में राज्य स्तर के मंत्री शपथ लेते हैं। आपने कभी-कभी टेलीविज़न में देखा होगा कि चुनाव के बाद जब सरकारें बनती हैं तो शपथ ग्रहण समारोह होते हैं। शपथ ग्रहण समारोह का अर्थ है कि चुने हुए विधायकों या मुख्यमंत्री को उनके कार्य के लिए शपथ दिलाई जाती है, यानी सामान्य भाषा में उनसे ये प्रॉमिस लिया जाता है कि वो जिस काम के लिए उन्हें चुना गया है उसका निर्वहन बहुत अच्छे से करेंगे। प्रिय बच्चों, आइए अब थोड़ा सा जानते हैं राज्यपाल और मुख्यमंत्री के बारे में। राज्यपाल राज्य का उच्च अधिकारी होता है, जैसे केंद्र स्तर पर राष्ट्रपति होता है, उसी तरह राज्य स्तर पर राज्यपाल होता है। प्रिय बच्चों, आप जानते हैं ना कि जो हमारे देश का राष्ट्रपति होता है वह प्रथम नागरिक कहलाता है। उसी तरह हमारे राज्य में भी एक अहम भूमिका राज्य स्तर पर जो राज्यपाल कार्य कर रहे होते हैं उनकी होती है। एक राज्य में एक राज्यपाल होता है। राज्यपाल के कार्य। प्रिय बच्चों, राज्यपाल राज्य सरकार के कार्यों पर नजर रखता है।
राज्य सरकार नियमों के अनुसार काम कर रही है या नहीं, यह जिम्मा राज्यपाल का होता है। या यूँ कहें कि केंद्र सरकार का एक एजेंट होता है राज्यपाल, यानी अपने राज्य में घटित हो रही सभी नियमों की, कानूनों की या घटनाओं की जानकारी केंद्र सरकार तक पहुंचाना राज्यपाल का कार्य होता है। अब बात करते हैं मुख्यमंत्री की। मुख्यमंत्री सत्ताधारी दल का चुना हुआ नेता होता है। वह राज्य के लिए राजनीतिक मुखिया के रूप में काम करता है। राजनीतिक मुखिया मायने चुने हुए लोग जो बहुमत में हैं, उनका प्रतिनिधित्व करते हुए अपने सहायक मंत्रियों के साथ वह काम करता है। विधानसभा के बारे में भी आपने जाना, जहाँ चुने हुए विधायक मिलकर किसी विषय पर संवाद करते हैं या अपनी जो कार्य प्रणाली है उसे चलाते हैं, उसे हम विधानसभा कहते हैं। इसमें जो है प्रश्नकालीन सत्र होता है, इसके अलावा कानून बनाए जाते हैं, इसके अलावा विभिन्न विषयों पर संवाद किए जाते हैं। तो बच्चों, अभी तक हमने पढ़ा कि विधायक क्या होता है, विधायकों का चुनाव कौन करता है। इसके अलावा हमने यह भी जाना कि विधानसभा क्या होती है और हमने यह भी चर्चा की कि राज्यपाल और मुख्यमंत्री कैसे कार्य करते हैं। चलिए प्यारे बच्चों, अब मैं आपको दिखाती हूँ एक विधानसभा का दृश्य। देखिए प्रिय बच्चों, इस तरीके से विधानसभा में चुने हुए सदस्य बैठते हैं। इस तरफ सत्ताधारी दल बैठता है और दूसरी तरफ विपक्ष बैठता है। ये देखिए, आपको नजर आ रहा है कि जो सत्ताधारी दल है वो ज़्यादा संख्या में है और जो विपक्ष है वो कम संख्या में है। इसके अलावा जो सामने महोदय बैठे हुए हैं उन्हें हम विधानसभा अध्यक्ष कहते हैं। और जो विधानसभा की कार्य प्रणाली होती है उन पर यह विधानसभा अध्यक्ष नजर रखते हैं और इन्हीं के प्रावधान के मुताबिक प्रिय बच्चों, जब विधानसभा का सत्र चल रहा होता है तो विभिन्न प्रकार के जो राज्य के कार्य होते हैं उन पर बहस और चर्चा की जाती है। जितने विधायक उपस्थित होते हैं वह जो हमारा सत्ताधारी दल होता है उसके और जो विपक्ष होता है उसके सभी आपस में मिलकर एक दूसरे से प्रश्न भी पूछते हैं और उनके उत्तर जानने का अधिकार भी विपक्ष को होता है।
मान लीजिए पानी की कमी पर चर्चा चल रही है तो इसमें विपक्ष जो है वो समस्याएँ रखेगा जो उनके अपने विधानसभा क्षेत्रों में लोगों को आ रही हैं। और इन समस्याओं के लिए जो सत्ताधारी दल है वो क्या निदान कर रहा है, किस तरीके के नियम बना रहा है, क्या जन सुविधाएँ वो उपलब्ध करा रहा है, उनका ब्यौरा जो विधानसभा है उसमें रखने का दायित्व सत्ताधारी दल का होता है। आपके पाठ्यक्रम की जो ये अध्याय है उसमें पेज नंबर चौंतीस पर इस बात को और विस्तृत ढंग से समझाया गया है कि किस तरह से लोग जो हैं परेशान हो रहे हैं एक विधानसभा क्षेत्र में और विधायक एक जो है उन लोगों के आंकड़े विधानसभा में दे रहा है जिन लोगों की मृत्यु हैजा होने की वजह से उस क्षेत्र में हो चुकी है। फिर विधायक दो जो है वो विधानसभा के सदस्यों को बता रहा है कि सरकारी अस्पतालों की स्थिति कितनी खराब हो चुकी है। विधायक तीन क्षेत्र तौलपट्टी में पानी की कमी की समस्या को लेकर प्रश्न उठाता है। तो बच्चों, आपने देखा कि किस तरीके से जो विपक्ष होता है वो प्रश्न करता है कि आखिरकार जो चुने हुए सदस्य हैं, जो सत्ताधारी दल के सदस्य हैं, वो अपने कार्य को अंजाम नहीं दे पा रहे हैं, वो कैसे सही से काम नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ मैं आपको ये बता दूँ कि विपक्ष की एक अहम भूमिका होती है जनता को उनके अधिकार दिलाने में, क्योंकि विपक्ष जितनी अच्छे तरीके से लोगों की समस्याओं को विधानसभा में रखता है, उतने ही अच्छे तरीके से उन समस्याओं का निदान जो सत्ताधारी पक्ष है वो कर पाता है। आपने ऊपर दी गई चर्चा में विधानसभा में चल रही बहस के बारे में पढ़ा। सदस्य सरकार द्वारा दी गई या न की गई कार्रवाई पर बहस कर रहे हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि विधायक सामूहिक रूप से सरकार के कार्य के लिए उत्तरदायी होते हैं, या इस तरह भी कह सकते हैं कि सरकार का अर्थ अलग-अलग विभाग और मंत्री हैं और इनका मुखिया जो है वो मुख्यमंत्री है। अब अंत में हम चर्चा करेंगे सरकार के कार्यों की।
ये कार्य विधानसभा तक सीमित नहीं है। जैसे हमने पहले भी पढ़ा कि सत्ताधारी दल के जो विधायक होते हैं, वो जनता के प्रति जवाबदेह होते हैं। जनता को सत्ताधारी पक्ष को जवाब देना होता है। इसके अलावा भी बहुत सारे काम होते हैं जो सरकार को करने पड़ते हैं। दूसरे कई माध्यम हैं जिनके द्वारा जनता सरकार से प्रश्न कर सकती है, जैसे मीडिया के द्वारा, न्यूज़पेपर यानी अखबार, टेलीविज़न चैनल के माध्यम से भी जनता अपनी समस्याओं को, विधानसभा क्षेत्रों की समस्याओं को सरकार तक पहुँचा सकती है। आपने कभी-कभी देखा होगा कि समाचार पत्रों के माध्यम से आम जनता जो उन्हें परेशानी उनके क्षेत्रों में आ रही है, उसका ध्यान जो है वो सरकार तक पहुंचाती है। जनता का विश्वास बनाए रखने के लिए सरकार कई तरह के कदम भी उठाती है। उदाहरण के लिए हमने पाठ के आरंभ में जो कहानी पढ़ी, जिसमें हमने पढ़ा था पानी की कमी के बारे में, वहाँ की हालात अर्थात पातालपुरम की हालात को देखकर स्वास्थ्य मंत्री तथा मुख्यमंत्री उस जिले का दौरा करते हैं। हम टीवी पर भी देखते हैं कि जब कभी बाढ़ आ जाती है, भूकंप आ जाता है और या कोई प्राकृतिक आपदा आ जाती है, तो वैसी स्थिति में जो सरकार के लोग होते हैं वो उस स्थान का दौरा करते हैं और ये जानते हैं कि कितना जान माल का नुकसान जो है वहाँ पर हुआ। और इसका जायज़ा लेने के बाद फिर एक समिति का गठन किया जाता है या एक समिति बनाई जाती है जो उस जान माल को अंदाज़ा लगाकर उसके बाद उसका सुधार करती है। तो प्रिय बच्चों, हमने देखा कि विधानसभा क्षेत्र के बाहर भी सरकार को कार्य करना पड़ता है, जनता की समस्याओं को सुनना पड़ता है। अगर हमें देखना हो कि सरकार कार्य कैसे करती है, कैसे करती है, मुख्यमंत्री और दूसरे मंत्री होते हैं, वो जो विधानसभा होती है उसमें पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देते हैं। दूसरे माध्यमों से जो प्रश्न पूछे जाते हैं या जो समस्याएँ रखी जाती हैं उनका उत्तर भी देते हैं।
इसके अलावा अगर कोई आकस्मिक समस्या आ जाती है, जैसे वर्तमान में कोरोना की समस्या चल रही है, तो उस पर किस तरीके से काबू पाना है, ये भी सरकार की जिम्मेवारी हो जाती है। तो बच्चों, देखा आपने, हमारे द्वारा सर, चुनी गई जो सरकार होती है वो कितने कार्य करती है और किस तरीके से वो हमारी हर समस्या के प्रति उत्तरदायी होती है। तो प्यारे बच्चों, आइए अब मैं कुछ प्रश्नों के माध्यम से आपको इसे और अच्छे से समझाती हूँ। आइए सबसे पहले शुरू करते हैं सही मिलान के प्रश्न उत्तर से। प्रिय बच्चों, इसमें आप दो कॉलम देख रहे हैं। कॉलम एक में आपको कुछ शब्द दिए गए हैं और कॉलम दो में कुछ परिभाषाएं दी गई हैं, यानी उनका विस्तृत अर्थ दिया गया है। आपको कॉलम एक का मिलान कॉलम दो से करना है। जैसे पहला है आम सभा। आम सभा यानी साधारण जनता का सम्मेलन। दूसरा है भारत के राज्य। मिलान कीजिए, भारत के 28 राज्य हैं, इन सभी राज्यों का क्षेत्रफल और जनसंख्या बराबर नहीं है। तीसरा है निर्वाचन क्षेत्र। निर्वाचन क्षेत्र एक निश्चित चुनाव क्षेत्र होता है जहां रहने वाले सभी मतदाता अपने प्रतिनिधि को चुनते हैं। चौथा है बहुमत, यानी एक ऐसी स्थिति जब किसी समूह के आधे से ज्यादा सदस्य चुने जाते हों और उन्हें निर्णय लेने या विचार रखने की सहमति हो, उसे साधारणतः बहुमत कहा जाता है। सत्तारूढ़ दल, वह दल जो सरकार में चुनकर आता है बहुमत में, उसे सत्तारूढ़ दल कहते हैं। विरोधी दल, अल्पमत में जो दल होता है उसे विरोधी दल या अपोजिशन पार्टी कहा जाता है। प्रिय बच्चों, निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए और बताइए कि यह कार्य किस विभाग द्वारा किया जाता है। प्राथमिक शिक्षा का कार्य, माध्यमिक शिक्षा का कार्य एवं अन्य विद्यालय का शिक्षा। यह कौन से विभाग का कार्य है? यह है स्कूल शिक्षा विभाग का कार्य। दूसरा, कृषि का विकास एवं रासायनिक खाद की आपूर्ति से संबंधित कार्य, यह कार्य है कृषि विभाग का। तीसरा प्रश्न, आवासों का निर्माण करना, सड़कों का निर्माण करना और अन्य कई निर्माण करना, यह किसका कार्य है? लोक निर्माण विभाग का।
प्रिय बच्चों, तो आइए अब कुछ रिक्त स्थानों की पूर्ति करते हैं। विधानसभा के सदस्य को खाली स्थान कहा जाता है। क्या कहा जाता है? विधायक। विधानसभा के सदस्य को विधायक कहते हैं। दूसरा, प्रत्येक विधायक के लिए एक विधानसभा खाली स्थान होता है। जहां से विधायक चुनकर आता है उसे हम क्या कहते हैं? निर्वाचन क्षेत्र। तीसरा, प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र के खाली स्थान नागरिक गुप्त मतदान करते हैं। अब मत देने का अधिकार किसे होता है बच्चों? सभी वयस्क, जो हमारे वयस्क लोग हैं उनको मत देने का अधिकार होता है और इसे क्या कहते हैं? वयस्क मताधिकार। चौथा देखिए, खाली स्थान विधायकों को मंत्री पद की शपथ दिलाता है। अब मंत्री पद की शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल। पांचवा देखिए, मंत्रियों के विभागों का बंटवारा खाली स्थान द्वारा किया जाता है। इसका उत्तर होगा मुख्यमंत्री द्वारा। मंत्री तथा विधायक सामूहिक रूप से जनता के प्रति खाली स्थान होते हैं। हम कई बार पढ़ चुके हैं प्रिय बच्चों, ये सदस्य जनता के प्रति उत्तरदायी होते हैं। बहस के दौरान खाली स्थान तथ्यों को हटाया जाता है। जब बहस चल रही होती है किसी विषय पर तो उसमें से कौन से तथ्य को हम हटा देते हैं? अनुपयुक्त को, जो विचार करने योग्य नहीं है। तो प्रिय बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आज के इस अध्याय से आपने जाना होगा कि राज्य में सरकार कैसे काम करती है, विधायक कैसे चुने जाते हैं। आपने ये भी जाना होगा कि चुने गए जो विधायक होते हैं वो किस तरह से जनता के प्रति उत्तरदायी होते हैं, अर्थात वो किस तरीके से कानूनों को बनाकर, सुविधाओं को उपलब्ध कराकर अपने दायित्वों को निभाते हैं। प्रिय बच्चों, इस अध्याय से आपने वो प्रक्रिया भी जानी जो विधानसभा सत्र के दौरान होती है, किस तरीके से विधानसभा सत्र चलता है ये भी आपने जाना। तो उम्मीद करती हूँ कि ये सभी विषय आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।